तो दोस्तों, अब तक मैंने आपको छे जोतिलिंगों की कहानी बता चुका हूँ, की वो कैसे प्रकट हुए। आए आज जानते हैं और तीन जोतिलिंगों के बारे में। वेलकम टू गौद्स अफ इंडिया जहां में आपको मंदिरों और भगवानों से जुड़े कुछ अद्भुत रहस्य, उनकी ताकत और चमतकारों के बारे में बताता हूँ। शुरू करने से पहले भगवान शिव को याद करके कमेंट्स में हर हर महादेव जरूर लिखे। जो भी इस स्थंभ का अंत ढूंड लेगा वो ही सर्व श्रेष्ट कहलाएगा। तब विश्णु जी अपने वारा रूप में स्थंभ के नीचे की ओर गए। और ब्रहमा जी हंस के रूप में ऊपर की तरफ चले गए। तब बहुत तेर तक ढूंडने के बाद भी जब चो जा शिव समान से ही होगी। तब माना जाता है कि वो स्तंभ जब धर्ती पर प्रकाशित हुआ तो वह स्थान विश्वनात जोतिलिंग कहलाया। आठवा है। वैदिनात जोतिलिंग। जारखंड के देवगड में स्तित इस मंदिर की कहानी बड़ी रोचक है। शिव पुर तब भगवान शिव मान गये। परंतु बोला कि मेरा अगर यह लिंग लंका से पहले कही भी जमीन पर रखा गया तो यह शिव लिंग उधर ही रह जाएगा और इससे उठाना असंभव हो जाएगा। और रावन यह बात मान कर लंका के लिए निकल गया शिव लिंग को ले तब बहुत देर इंतजार करने के बावजूद जब रावन नहीं आया तब ग्वाले ने शिव लिंग को जमीन पर रख वो चला गया। जब रावन ने यह देखा और उससे पता चला कि यह विश्णू जी की चाल थी। तब वह क्रोध में शिव लिंग के ऊपर अपना अं जी तीनों बस्ते है। इसकी कहानी बड़ी ही रोचक है दोस्तों। एक बार की बात है ब्रह्मगिरी में एक रिशी गौतम बड़े महान रिशी रहते थे एक बार वह इलाका सूखे की चपेट में आ गया। तब रिशी गौतम ने वरुन देवता जी से तपस्या करके वहा एक कभी न खत्म होने वाला जलकुंड ले लिया। और वहां के सभी जीव जन्तूओं की बड़ी सेवा करी और साथ ही साथ काफी रिशीयों की भी सेवा करी। पर कुछ दिनों बाद बाकी रिशीयों को रिशी गौतम से जलन होने लगी। और भगवान गणेश से तप करक और कहा कि मुझे इस गोहत्या के आरोप से मुक्त होने के लिए गंगा सनान करना है। और शिव जी ने गंगा से विंती कर उन्हें ब्रह्मागिरी पर ले आए। पर गंगा मिया बार-बार ब्रह्मागिरी से चली जाती क्योंकि वह ब्रह्मागिरी में अकेली नहीं जाना तब गंगा मैया ने शिवजी से कहा कि आप भी ब्रह्मागिरी में लिंग के तौर पर बस जाए तब शिवजी ने गंगा जी की बात मानी और वे ब्रह्मागिरी में जा बसे तब से वहस्थान त्रियाम केश्वर के नाम से जाने जाना लगा तो कैसी लगी यह कहानिया मुझे जरूर बताए धन्यवाद